दोस्तों, काफी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है बिहार राजस्व कर्मचारी भर्ती को लेकर। आपको बता दें, बिहार राजस्व कर्मचारी में बिहार एसएससी के द्वारा काफी बड़ी बहाली निकाली गई है इंटरमीडिएट पास कैंडिडेट के लिए। पुराने नोटिफिकेशन के अनुसार राजस्व कर्मचारी के लिए जो कैंडिडेट आवेदन करते हैं उनके लिए सिर्फ बोला गया था कि इंटरमीडिएट क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए, लेकिन अभी आपकी जो नई नोटिफिकेशन आई है, इसकी जो भी नई नियमावली आई है, इसमें कुछ संशोधित किए जा रहे हैं जो जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। अगर आप नहीं समझेंगे तो आगे चलकर आपको सिलेक्शन प्रोसेस में काफी ज्यादा ही परेशानी होगी, क्योंकि देखिए बहुत सारे ऐसे पोस्ट है जहां पर आपको वांछनीय योग्यता में कंप्यूटर की जानकारी बोली गई है। बहुत सारे ऐसे पोस्ट है जिसमें आपको बताया गया है कि तकनीकी योग्यता में आपकी कंप्यूटर की जानकारी मांगी गई, मतलब कंप्यूटर चलाने की ज्ञान होनी चाहिए, टाइपिंग की ज्ञान होनी चाहिए, ये सब बोला गया था। लेकिन राजस्व कर्मचारी में आप जानते होंगे ये काफी बड़ी संख्या में ये बहाली है, क्योंकि पूरे बिहार एसएससी में देखा जाए तो सबसे अधिक सीटें जो है राजस्व कर्मचारी में ही है, जिसमें सिर्फ इंटरमीडिएट बोला गया था। लेकिन अब जो है अगर आपके पास टाइपिंग की ज्ञान नहीं होगी तो फिर आगे चलकर आपको परेशानी होगी। इसको लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज हो चुकी है, कुछ संशोधित किए जा रहे हैं आपके नियमावली में, जो आपको हम बताने जा रहे हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि काफी सारे बच्चे इस पोस्ट के लिए ही इसमें आवेदन कर रहे हैं। उनको लगता है कि सिर्फ इंटरमीडिएट से ही हमारा इसमें चयन हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होने वाला है। अभी आप देख पा रहे होंगे ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, बिहार सरकार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग द्वारा अधिसूचना जारी किया गया है। यहाँ पर बताया गया है कि बिहार के राज्यपाल बिहार राजस्व कर्मचारी संघ नियमावली 2011 समय समय पर यथा संशोधित में संशोधन करने हेतु जो नियमावली है वो नई नियमावली में कुछ संशोधित किए जा रहे हैं। उस नियमावली को यह नियमावली जो है बिहार राजस्व कर्मचारी संशोधन नियमावली 2023 कही जा सकती है। इसमें देखिए क्या क्या बदलाव हो रहे हैं वो आपको जानना जरूरी है, क्योंकि नोटिफिकेशन में बहुत सारी जानकारी दिए गए हैं, जो मेन मेन पॉइंट है वो समझिए आप। दूसरा पॉइंट बताया गया है कि ये जो भी नियमावली अभी लग रही है इसका जो विस्तार संपूर्ण बिहार राज्य में होगा। और तीसरा पॉइंट बताया गया है कि यह तुरंत प्रवृत्त होगा, मतलब ये जो नियमावली आपकी बदलाव हो रही है ये तुरंत लागू हो रही है, इन बातों को ध्यान रखिएगा। अब इसमें सबसे पहला बदलाव ये हुआ है कि जो बिहार राजस्व कर्मचारी के पदों पर पहले से ही कार्यरत जो कर्मचारी रहे होंगे, जिनकी मान लीजिए सेवा काल की जो अवधि है अभी बची थी लेकिन उनका मृत्यु हो चुका था, तो उनके जो भी आश्रित होंगे, आश्रित का मतलब उनके जो भी परिवार के जो भी सदस्य होंगे, बेटा पोता ये सब जो भी होंगे, इनको सीधी भर्ती हेतु उपलब्ध रिक्त पदों के विरुद्ध अपेक्षित मापदंड पूरा करने पर अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति हेतु विचार किया जा सकेगा, जो कि पहला संशोधित है। दूसरा संशोधन इसमें सबसे बड़ा बदलाव जो आप बोल सकते हैं ये किया गया है बिहार राजस्व कर्मचारी स्वर्ग नियमावली 2011 समय पर यथा संशोधित के नियम 10 का संशोधन जो है वो किया जा रहा है। संशोधन क्या हो रहा है तो समझिए, यहाँ पर क्लियर बताया गया है कि राजस्व कर्मचारियों को सेवा संपुष्टि हेतु निम्नलिखित परीक्षा उत्तीर्णता प्राप्त करना अनिवार्य होगा। मतलब ये जो परीक्षा है कंपलसरी किया गया है, वो परीक्षा कौन से है तो नीचा बताया गया है कि मंत्रिमंडल सचिवालय राजभाषा विभाग द्वारा संचालित हिंदी टिप्पण एवं प्रारूपण की जो परीक्षाएं होंगी ये आपको उत्तीर्ण करना जरूरी है। तो ये हिंदी टिप्पण का मतलब हो गया कि हिंदी आपकी जो टाइपिंग होगी, ये टाइपिंग की जो परीक्षा है, जब अभी आपका तो लिखित परीक्षा पीटी का होगा तो पीटी में ये आपका नहीं कराया जाएगा। जो कैंडिडेट जब पीटी क्वालिफाई कर जाएंगे, जब आपकी मेंस होगी, उस समय आपको हो सकता है ये टाइपिंग की जो स्किल है ये देखा जाएगा। इन बातों को ध्यान रखिएगा। तो पहला आपने समझा कि आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। दूसरा जो होगा कंप्यूटर सक्षमता जांच जो परीक्षा होती है, कंप्यूटर के जो ज्ञान होगी, जिसमें आपको एमएस ऑफिस की ज्ञान, एक्सेल के ज्ञान, ये सब जो भी है वो आपको देखा जाएगा। तो अब आप सभी कैंडिडेट के लिए देखिए ज्यादा समय नहीं है, आप लोग क्या करें कि कंप्यूटर कहीं ना कहीं से आप सीखें, क्योंकि कंप्यूटर सीखना बहुत जरूरी है। क्योंकि बिहार में अब जितने भी बहाली आएगी, चाहे बिहार के अलावे भी अगर आप केंद्र लेवल की भी बहाली के लिए अप्लाई करेंगे तो कंप्यूटर के ज्ञान मांगी ही जाएगी, क्योंकि हर डिपार्टमेंट अब जो है डिजिटल होता जा रहा है, कॉपी पेन वाला जो काम है वो बंद होता जा रहा है, सारा चीजें जो है एंट्री जो होती है ऑनलाइन हो रही है, कंप्यूटर पे हो रही। तो ये चीज अगर आप सीखे नहीं रहेंगे तो कैसे किसी भी आप विभाग में जाएंगे तो कैसे काम करेंगे, टाइपिंग की ज्ञान ही नहीं रहेगी। सारा जो नोट बनाना होता है या कुछ भी टाइप करना होता है या तो एमएस ऑफिस में होता है जिसमें एक्सेल, पावर पॉइंट, इसके अलावा एमएस वर्ड, इन सब के बारे में आपसे पूछी जाती है। ये सब बेसिक चीजें हैं, इसके बारे में आप ज्ञान लीजिए। किसी भी अच्छे संस्थान से जाकर इन सभी चीजों के बारे में आप सीखिए और सर्टिफिकेट आप अपने पास रखिए ताकि फ्यूचर में आने वाली सभी बहाली में आप पार्टिसिपेट कर सके। इसके लिए तो जरूरी है ही, इसके अलावा भी कई सारे पोस्ट इसमें देखेंगे क्योंकि बहुत बड़ी बहाली है बिहार में ये, और लगभग जो है अभी 22 प्रकार के इसमें अलग अलग विभागों में बहाली है। तो आने वाले समय में इसमें बहाली और बढ़ेगी, तो और भी विभागों में आपको मौका मिल जाएगा अगर आपके पास टाइपिंग की ज्ञान होगी तो। बाकी हमारा ये अपडेट अगर आपको पसंद आ हो तो इसे लाइक शेयर कर दीजिए, और जो भी आने वाले समय में बदलावे होगी उसके बारे में भी हम जानकारी आप तक उपलब्ध कराते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।